गुड मॉर्निंग एवरीवन दोस्तों, आज है जनवरी 21, 2023 और हम लोग करने वाले हैं the Hindu newspaper के एनालिसिस। मेरा नाम है सितेंद्र चौधरी और रोज की तरह फिर से आज हम लोग कुछ टॉपिक्स करने वाले हैं। By the way thank you very much जिन भी बच्चों ने मुझे विश किया था कमेंट सेक्शन में, बिकॉज कल मेरा बर्थडे था, और जो आज लोग को आज कुछ करने वाले हैं बिलेटेड वाला, उनको भी एडवांस में थैंक यू बोल रहा हूँ। तो आज हम लोग कौन कौन से टॉपिक करने वाले हैं? तो पहला टॉपिक रहने वाला है Pakistan और IMF। हमें बहुत अच्छे से पता है कि Pakistan में जिस तरह से यू नो फिस्कल डेफिसिट वाला क्राइसिस चल रहा है, बैलेंस ऑफ पेमेंट वाला चल रहा है, उनके पास फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व नहीं बचा हुआ है, तो काफ़ी समय से IMF से डिमांड कर रहे थे हेल्प लेने की, जिसे बेल आउट कहते हैं टेक्निकल टर्म में। तो क्या उसका स्टेटस है क्या नहीं है, उसके बारे में बात करेंगे। बायोप्लास्टिक के बारे में बात कर सकते हैं, एक छोटा सा टॉपिक है। इसमें यह बताया गया है कि जब सिंगल यूज प्लास्टिक को बैन कर दिया गया था तो बायोप्लास्टिक्स को प्रमोट किया गया था, लेकिन बायोप्लास्टिक्स की मार्केट में उतना अच्छा रिस्पॉन्स नहीं आ रहा है जितना उम्मीद की जा रही थी। उसका कारण क्या है, तो ये बात हम लोग यहाँ पे करने वाले हैं। Caste Census रिपीटेड टॉपिक है, तो ये तो ज्यादातर आपका रिवीजन ही यहाँ पे होने वाला है, बट कुछ डेवलपमेंट हुआ है यहाँ पे, इसलिए मैंने यहाँ इसको डाला है। उसके अलावा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को लेके कुछ गाइडलाइंस इशू की गई हैं, मुझे लगता है काफी इंटरेस्टिंग टॉपिक है ये। आ, और कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट भी इसके अंदर इंक्लूड है, कंज्यूमर इंटरेस्ट भी इसके अंदर इंक्लूड है, और जो सोशल मीडिया पे हमारे इन्फ्लुएंसर्स होते हैं, सेलिब्रिटीज होते हैं, उनके लिए इंस्ट्रक्शंस यहाँ पे इशू की गई हैं। उसके अलावा ये वाला टॉपिक काफी अच्छा रहने वाला आपका यहाँ से, और यहाँ से हम लोग Prelims के क्वेश्चंस भी करेंगे और Mains का क्वेश्चन भी करेंगे, ठीक है। कि पंचायती राज सिस्टम में क्या क्या प्रॉब्लम्स आ रही हैं इन जनरल। वैसे आपको सारी चीजें पता होगा, लेकिन इसका जो मेन कारण है वो है फंडिंग, कि पंचायत में कैसे फंडिंग होती है, आ, पं, आ, सरपंच का क्या रोल होता है, डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर का क्या रोल होता है, इस तरह की कुछ नई नई चीजें आज हम लोग यहाँ पे पढ़ने वाले पढ़ने वाले हैं। अच्छा रहेगा, इंटरेस्टिंग रहेगा, तो जरूर देखें इसको। आ, लेकिन Foundations course हम लॉन्च कर ही रहे हैं, आपको पता ही होगा, तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, इंटरेस्टेड है तो जाके जरूर उस पर क्लिक करें। आप हमारी वेबसाइट पर विजिट कर सकते हो। देखिए Foundations course देख पढ़ने तो आप खुद भी पढ़ सकते हो, सेल्फ स्टडी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। सेल्फ स्टडी से भी बहुत सिलेक्शंस होती हैं, बट उसमें समय लगता है, लंबी प्रोसेस है। अगर आप किसी कोचिंग के थ्रू जाते हो, किसी गाइडेंस के थ्रू जाते हो, तो चीज़ें थोड़ी आसान हो जाती हैं, जल्दी हो जाती हैं, आपको ग्रुप्स मिल जाते हैं। यार देखिए, हर कोई किसी का किसी ना कोई ना कोई ना गुरु या गाइड होता ही है। अर्जुन के भी गुरु थे, मार्कर शूमाकर के भी गुरु थे, कोहली के भी गुरु हैं, सभी किसी के होते हैं। एक थोड़ा आपको बेनिफिट मिल जाता है। बाकी आप सेल्फ स्टडी करिए, उसकी भी कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप एज अ गाइड, ठीक है, ज्वाइन करना चाहते हो, आ, मतलब एज अ गाइडेंस के तौर पे, तो आप डेफिनेटली कर सकते हैं। ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में अगर आप अटेम्प्ट दे रहे हो तो आपके लिए टेस्ट सीरीज तो ऑफ कोर्स है। कोई भी टेस्ट सीरीज लगाइए बढ़िया, लेकिन लगाएं जरूर, ठीक है। मैं आपको अपनी इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ, ट्वेंटी सेकेंड ऑफ जनवरी से हम लोग खुद लॉन्च कर रहे हैं, जिसमें आपके सेक्शनल टेस्ट भी होते हैं, आपका फुल लेंथ टेस्ट भी होते हैं, सी सेट के टेस्ट भी होते हैं, और ठीक है, और डिस्कशंस वगैरह वो सब रहती हैं। चलिए तो पहले टॉपिक पे आते हैं, debt ridden Pakistan ready to meet All IMF demands to revive bail out programme. देखिए कितने सारे वर्ड यहाँ पे उन्होंने डाल दिए हैं। डेट रिडन का मतलब क्या होता है कि भैया जो कर्जे में डूब गया हो, जैसे किसी किसी को बेड रिडन भी बोलते हैं। बेड रिडन, बेड रिडन का मतलब क्या होता है कि भाई जब किसी का एक्सीडेंट हो जाता है या कोई बीमार हो जाता है और वो बेड पे रहता है, उसको बेड रेस्ट किया जाता है, उसे बेड रिडन भी कहते हैं। तो ऐसे ही बेड रिडन है, ऐसे ही डेट रिडन है। तो ये क्या कर रहे हैं, रेडी टू मीट, मतलब Pakistan जो है IMF की हर डिमांड को पूरा करना चाहता है, बकायदा उसको बेल आउट प्रोग्राम दिया जाए। ये बेल आउट क्या होता है, जब भी किसी कंट्री में बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस आता है तो IMF से हेल्प मांगता है। बताता चलूं आपको, IMF सिर्फ उन्हीं कंट्री की हेल्प करता है जो IMF के मेंबर्स होते हैं, बिना मेंबर की कभी भी हेल्प नहीं करता है। भाई सीधी सी बात है, नेटफ्लिक्स का सब्सक्राइब, सब्सक्रिप्शन आपने लिया है तो आपको बेनिफिट मिलेगा, आप मूवीज देखोगे, मैं थोड़ी ना देखूंगा क्योंकि मैंने सब्सक्रिप्शन नहीं ले रखा है। तो ये सब्सक्रिप्शन बेसिस पे बेसिकली काम करता है। और IMF के अंदर आपको सब्सक्रिप्शन फीस भी देनी पड़ती है, जिसे हम लोग कोटा कहते हैं, तो वो भी चलता है हर कंट्री के हिसाब से। तो प-, जैसा कि हमें पता है कि Pakistan की हालत काफ़ी ख़राब है, बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस, और ये balance of payment crisis India के ऊपर भी आया था नाइनटीन नाइंटीज़ में, हमें अच्छे से पता है। हम लोग भी IMF के पास गए थे पैसा लेने के लिए, आ, लेकिन ये पैसा IMF फ्री में नहीं देता है। भाई देखिए, अगर आपकी कंट्री में बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस है, इसका मतलब आपने कुछ ना कुछ गड़बड़ किया है, आपका जो गवर्नेंस है, आपका जो इकोनॉमिक स्ट्रक्चर है वो गलत हुआ है ना। कल को अगर कोई एक बिलीनियर है और अगर वो दिन रात जुआ खेल रहा है, दारू पी रहा है और उसके वो गरीब हो गया, तो ये जाके सरकार से थोड़ी ना बोलेगा कि माई बाप मैं तो बड़ा करोड़पति था और मैंने इतना जुआ खेला और मैं तो रोडपति हो गया, आप प्लीज मेरी हेल्प कर दीजिए। अरे भाई गलती आपने करी है, तो अगर आपकी हेल्प कर भी रही है सरकार तो कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस तो आपसे मांगेगी ना कि ये फुलफिल करो तब आपकी हेल्प करूंगा, क्योंकि मिसमैनेजमेंट आपने किया है, मैंने नहीं किया है। तो वो जो टर्म्स एंड कंडीशंस होती हैं एक्चुअली वो काफी टफ होती हैं। नाइनटीन नाइंटीज़ में इंडिया के ऊपर भी लगाई गई थी, लेकिन वो तो भला हो कि उस समय इंडिया के फाइनेंस मिनिस्टर जो है मनमोहन सिंह जी थे, बड़े इकोनॉमिस्ट हैं, और भी बहुत सारे लोग थे। आ, उन्होंने, अ, जो IMF की कंडीशन को फुलफिल किया और बहुत अच्छे से किया। इंडिया में एलपीजी रिफॉर्म आया, जिसका पॉजिटिव चीजें हम लोग अपने आसपास आज देख ही रहे हैं, ठीक है। तो लेकिन Pakistan वाले ऐसा नहीं करते हैं। Pakistan वाले क्या करते हैं, बीसों बार Pakistan वाले हेल्प ले चुके हैं IMF से, हर बार पैसा लेते हैं, या तो वो पैसा मिलिट्री में चला जाता है, आधे से ज्यादा पैसा तो मिलिट्री में चला जाता है Pakistan का, अ, उसके अलावा जो बाकी थोड़ा बहुत पैसा बचता है वो पुराना लोन चुकाने में चला जाता है। भैया इंफ्रास्ट्रक्चर पे आप कुछ खर्चा ही नहीं करते हो। यही होता है श्रीलंका में भी, यही हो रहा है Pakistan के अंदर भी। तो कुछ कंडीशंस रखी गई थी। I am Pakistan ने कहा है कि भाई प्लीज हमें पैसा दे दो, क्योंकि इमीडिएटली हमें कम से कम सिक्स बिलियन, अ, जो है वो डॉलर चाहिए। हालांकि टोटल में Pakistan को फोर्टी बिलियन डॉलर से ज्यादा चाहिए है, ठीक है, बट फिलहाल सिक्स बिलियन डॉलर के ऊपर बात अटकी हुई है। हालांकि इसका अप्रूवल, अ, 2019 में मिल गया था मोर और लेस, अ, लेकिन रिलीज नहीं किया था पैसा क्योंकि कंडीशंस रखी गई थी। चार कंडीशन थी।
Pakistan ये फुलफिल करेगा तो उसको पैसा मिलेगा। अभी Pakistan का कहना है कि बाय माई बाप, मैं आपकी हर कंडीशन फुलफिल करने वाला हूं, प्लीज मुझे पैसा दे दो। तो एक बेसिकली कटोरा हाथ में लेके घूम रहा है, उस कटोरे में पैसा वो तभी डालेंगे जब टर्म्स एंड कंडीशन फुलफिल करेंगे। चार कंडीशन थी, कौन कौन सी थी आपको बताता चलता हूं, ठीक है। और ये जो कंडीशन है वो कंट्री टू कंट्री थोड़ा वेरी कर सकती हैं, ऐसा नहीं है कि हर कंट्री के ऊपर यही कंडीशन लगती है। जिस तरह से Pakistan ने मिसमैनेजमेंट किया है, पहले तो उन्होंने ये कहा है कि भैया मार्केट बेस्ड एक्सचेंज रेट होना चाहिए। एक्सचेंज रेट आपको अच्छे से पता है, जैसे हम लोग रूपी और डॉलर की बात करते हैं, ठीक है, ये एक्सचेंज रेट है कि एक डॉलर में कितने रुपी होंगे, एक रुपी में कितने डॉलर होंगे एंड ऑल दैट, ये होता है एक्सचेंज रेट। तो ये मार्केट बेस्ड होना चाहिए रादर देन गवर्नमेंट कंट्रोल्ड, ठीक है। मार्केट बेस्ड मतलब डिमांड एंड सप्लाई के हिसाब से ऊपर नीचे होना चाहिए, जैसे इंडिया करता है। हमारा यहाँ पे रुपये कभी स्ट्रोंग हो जाता है, कभी वीक हो जाता है, उसे आरबीआई कंट्रोल नहीं करती है, गवर्नमेंट कंट्रोल नहीं करती है। हाँ कर सकती है जब फ्लक्चुएशन बहुत ज्यादा हो, लेकिन मोस्टली केसेस में आरबीआई उसको कंट्रोल नहीं करता है, बिकॉज हम लोग फ्लोटिंग एक्सचेंज रेट सिस्टम को फॉलो करते हैं। जबकि जैसे चाइना है, वेनेजुएला है, कोरिया है, साउथ नॉर्थ कोरिया, वो सब उसे कंट्रोल करते हैं। Pakistan भी उसको कंट्रोल करता है। तो पहली बात IMF ने कहा कि भैया इसे फ्री फ्लोटिंग कर दीजिए, market based exchange rate system को फॉलो करिए। दूसरी बात, इलेक्ट्रिसिटी और पेट्रोल वगैरह में बहुत ज्यादा सब्सिडी दी जाती है Pakistan में, ठीक है, जिसकी वजह से सरकार का बहुत सारा पैसा तो वहीं चला जाता है। अब भैया सब्सिडी से कोई, सब्सिडी से क्या आ रहा है, सब्सिडी से कोई आप प्रोडक्शन थोड़ी ना कर रहे हो। एक तो उन्होंने ये कहा कि बिजली के बिल बढ़ाइए और गैस के बिल बढ़ाइए ना, दूसरा उन्होंने ये बोला है। तीसरा उन्होंने ये कहा है कि एडिशनल टैक्सेस का जुगाड़ करिए, रिवेन्यू का जुगाड़ करिए। रिवेन्यू तो सरकार का कैसे हो सकता है, या तो टैक्स लगाने से हो सकता है या नॉन टैक्स से हो सकता है, है ना। तो टैक्स बढ़ाइए, ठीक है, बहुत सारी चीजें आप फ्री में दे रहे हो वो अब नहीं चलेगा, ठीक है, और टैक्स बढ़ाना जरूरी है ताकि सरकार का रिवेन्यू इंक्रीज हो। दूसरी बात इन्होंने बोली फिस्कल डेफिसिट को कंट्रोल करिए, ठीक है, और जब मतलब फूड एक्स जो फ्लड आया था वहां पे, उस फ्लड एक्सपेंडिचर को थोड़ा सा साइड में निकाल के आ, अपने फिस्कल डेफिसिट को कंट्रोल करें। फिस्कल डेफिसिट का मतलब आपको अच्छे से पता होगा, फिस्कल डेफिसिट का मतलब होता है एक्सपेंडिचर माइनस रिवेन्यू, ठीक है, मतलब सरकार का जो खर्चा होता है, सरकार की जो इनकम होती है, उनके बीच का जो डिफरेंस होता है वो फिस्कल डेफिसिट होता है, ठीक है। तो ये है थोड़ा सा मामला। बाकी देखिए क्या लिख रहा है वो, funds from the IMF will help avert, avert मतलब अवॉइड कर सकते हो आप, उसको बचा सकते हो, ठीक है, will help avert a potential default and pave the way for more aid from other multilateral institutions and friendly nations. Other multilateral institutions जैसे आप बोल सकते हो सर एशियन डेवलपमेंट बैंक, ठीक है, आ, वर्ल्ड बैंक बोल सकते हो, या कोई और ऐसा इंस्टीट्यूशन होता है जो लेंडिंग वगैरह का काम करता है। तो अगर IMF किसी कंट्री को हेल्प करता है तो पहली बात तो उस कंट्री को डिफॉल्ट होने से बचा सकता है, सीधी सी बात, आपको इतना पैसा मिल रहा है। दूसरी बात, अगर IMF आपकी हेल्प कर रहा है तो दूसरे मल्टीलेटरल जो इंस्टीट्यूशंस हैं वो भी आपकी हेल्प के लिए सामने आ जाते हैं और आपके जो फ्रेंडली कंट्रीज हैं वो भी आपकी हेल्प कर सकते हैं, ठीक है। तो चाइना, सऊदी अरेबिया से कब तक खैरात मांगोगे भाई, कुछ ना कुछ तो घर पे करना पड़ेगा ना आपको ठीक ठाक। तो ये बेसिकली पूरा मामला यहाँ पे बनता है। मतलब ये कुछ कुछ इस तरह से है, अगर आपके पासपोर्ट के ऊपर अमेरिका का ठप्पा लग जाता है तो उसके बाद फिर कोई और कंट्री आपसे ज़्यादा सवाल पूछती नहीं है, वो आपको सीधा वीज़ा दे देती है। तो एक बार अगर IMF से आपको हेल्प मिल जाती है तो फिर बाकी दूसरी जो इंस्टीट्यूशन आपको पैसा दे सकते हैं, मतलब चांस काफ़ी बढ़ जाता है, जरूरी नहीं है hundred percent, but still. Among the following, uh, priorities, तो IMF किन चीज़ों को प्रायोरिटी देता है? पहली बात तो वही इन्फ्लेशन, वो फाइव टू सेवन परसेंट की होनी चाहिए, ठीक है। दूसरी बात उन्होंने कहा है कि स्पेंडिंग पे थोड़ा सा ध्यान दो, फालतू के खर्चे मत करो, ठीक है, उस पैसे को बचाइए अपने कम से कम डोमेस्टिक यूज के लिए। और एक कहता है कि पावर टैरिफ, मतलब बिजली के दाम डिमांड और सप्लाई के हिसाब से होना चाहिए। देखो ये क्या होता है ना यार, आप जब बिजली फ्री कर देते हो या उसको बहुत सस्ता कर देते हो तो लोग फालतू में यूज करेंगे, है ना। आप ये मत समझो कि दो लोग जो हैं वो देश के बारे में सोचेंगे, वो पंखे बंद करेंगे, लाइट बंद करेंगे, ऐसा नहीं होता है भाई, ठीक है। अगर आप लोगों को फ्री में दे रहे हो तो यूजुअली एटीट्यूड यही होता है मोस्टली लोगों का कि वो उसका मिसयूज ही करेंगे, ठीक है। ये नहीं सोचेंगे आपको फ्री में मिल रही है तो इसका थोड़ा अच्छे से यूज कर लो। पॉवर्टी लेवल को थोड़ा सा रिड्यूस करने की जरूरत है, गवर्नेंस को स्ट्रेंथ करने की जरूरत है, ठीक है। गवर्नेंस को स्ट्रेंथ कर, स्ट्रेंथन करिए और सेफ, सोशल सेफ्टी वगैरह है ना, इनका ध्यान रखिए। तो ये कुछ प्रायोरिटी एरियाज होते हैं IMF के। IMF क्या है क्या नहीं है ये मैंने आपको सेल्फ स्टडी के लिए बहुत बार ये कंटेंट मैंने आपको दे दिया है। और अगर आप हमारे रेगुलर लिसनर्स हो और देखते हो चैनल पे आते हो तो ये कंटेंट आपके पास पहले से होगा, ठीक है। आ, कुल मिला के यही है कि आपने घबराना नहीं है, ठीक है। मतलब आपकी लुटिया डूब चुकी है, हाथ में कटोरा है, लेकिन घबराना नहीं है। भाई आदमी क्या करे, आप तो नहीं घबराओगे, आपकी तो प्रॉपर्टीज लंदन में है, अमेरिका में है, लेकिन आम आदमी उसका क्या। IMF के, अ, फंडिंग लेने के कुछ एडवांटेज हैं, कुछ डिसएडवांटेज हैं, ये मैंने आपको परसों भी बताया था और ये पुराना कंटेंट है बेसिकली, ये भी आपके पास होगा तो ये आपके सेल्फ स्टडी के लिए डाला मैंने, ठीक है। IMF से, अ, बेनिफिट लेने का एक जो डिसएडवांटेज है, अ, वो सबसे बड़ा ये होता है कि लियो, नियो लिबरल पॉलिसीज को प्रमोट करता है, प्राइवेटाइजेशन को प-, प्रमोट करता है। अगर आपकी कंट्री ऐसी है जो सोशलिज्म में बिलीव करती है या आपका स्टेट वेलफेयर स्टेट है तो वहाँ पे थोड़ा नुकसान हो जाता है। इस प्राइवेटाइजेशन की वजह से क्या होता है, कई बार, आ, प्राइवेट जो फॉरेन कंपनीज हैं, बड़ी-बड़ी जो कंपनीज होते हैं वो आपकी कंट्री में आ जाती हैं और आपकी जो डोमेस्टिक इंडस्ट्री है वो बर्बाद हो जाती है। कई बार कई कंट्रीज में ऐसा देखा गया है। नाइनटीन सेवेंटीज़ में श्रीलंका में ये सब हुआ, IMF से उन्होंने हेल्प लिया, विदेशी कंपनियां आ गई, लोकल कंपनियां डूब गई।
और जब लोकल कंपनियां डूब गई और लोगों के पास पैसा वैसा नहीं रहा तो विदेशी कंपनियां वापस भाग गई। और जब वो वापस भागी तो डोमेस्टिक कंपनी तो पहले ही बर्बाद हो चुकी थी, तो फिर बेचारे वो चाइना के पास चले गए कि माई बाप हमारा कुछ जुगाड़ कर दीजिए। चाइना तो साइड में पहले से बैठा हुआ था हेल्प करने के लिए, मतलब हेल्प के नाम पे ब्लैकमेल करने के लिए, है ना। तो वो सब चीजें होती है। तो कभी-कभी ऐसा भी होता है, और ऐसा यूजली तब होता है जब आपकी कंट्री के जो पॉलिसी मेकर्स होते हैं, जो पॉलिटिशियंस होते हैं, उनमें अकल नहीं होती, दिमाग नहीं होता, तब होता है ये। अदरवाइज तो IMF आपको टेक्निकल हेल्प भी देता है। आ, कुछ लोन के लिए कंडीशन रखी जाती हैं ऑफ कोर्स, ठीक है, हायर टैक्सेस होने चाहिए, स्टेबलाइज करिए अपनी करेंसी को, आ, जो है allow falling firms to go bankrupt, ये थोड़ा कंट्रोवर्शियल है बट यस ये this is also a condition. मतलब जैसे एयर इंडिया की बात कर सकते हैं ना, इंडिया जैसे करता है, इस चीज को इंप्लीमेंट किया इंडिया ने। भैया एयर इंडिया कितने सालों से नुकसान में जा रहा था, सफेद हाथी था, उसका सिर्फ खर्चा था, एक रत्ती भर रुपया भी जो है एयर इंडिया हमें कमा के नहीं दे रहा था सरकार को, फालतू में ना एम्प्लॉइज की सैलरी जा रही थी, कुछ नहीं हो रहा था। तो इट्स बेटर के एयर इंडिया को बेच दिया जाए रादर देन उसको रखा जाए। लाखें लाख कोशिश कर ली थी सरकार ने, लेकिन एयर इंडिया सुधरने का नाम ही नहीं ले रही थी, ठीक है, नुकसान में ही जा रही थी, 20,000 करोड़ हर साल लगभग वो नुकसान में जा रही थी। तो इट्स बेटर कि आप उसको प्राइवेट सेक्टर को बेच दो, मतलब फालतू में ढोने की क्या जरूरत है। तो ये है allow falling firms to bankrupt. अगर कोई फर्म लगातार फेल हो रही है, पैसा नहीं करा रही है, उसको बैंकरप्ट होने दो, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। ये कुछ कुछ बातें यहाँ पे हैं, ये तो आई गेस पुराना ही कंटेंट है, ठीक है, ये मैंने कल बता दिया था आपको। चलिए, government policy muddle is stalling production of the biodegradable plastic. Muddle मतलब कंफ्यूजन, जो रिस्ट्रेंट्स होती हैं, जो प्रॉब्लम्स होती हैं, जो बोटल नेक्स होती हैं, उसकी बात वो कर रहा है, ठीक है। देखिए भैया, पिछले साल इंडिया ने क्या किया था, सिंगल यूज प्लास्टिक्स को बैन कर दिया था। हालांकि मार्केट में धड़-, धड़ल्ले से बिक रही हैं, पता नहीं वो फैक्ट्रियां अभी भी चल रही हैं, बंद हो गई हैं। देखिए फैक्ट्रियां बंद हो जाती तो इतना स्टॉक में तो नहीं होता। मुझे ऐसा लगता है कहीं ना कहीं फैक्ट्रीज अभी भी छुप छुपा के चल रही हैं, मार्केट में धड़ल्ले से बिक रहा है भाई सिंगल यूज प्लास्टिक। मेरे यहाँ तो बिक रहा है कम से कम। आप कमेंट सेक्शन में बताइए आपके यहाँ पे भी बिका है या कुछ चेंजेस आए हैं, नहीं आए हैं। बट एनीवेज, तो सरकार ने यह कहा था कि जब हम लोग सिंगल यूज प्लास्टिक को बैन करेंगे तो हम लोग बायोडिग्रेडेबल प्लास्टिक को प्रमोट करेंगे। भाई देखो, लोगों को तो सामान डालने के लिए थैली चाहिए ना, अब घर से लेके थैली कोई नहीं जाता है, तो कम से कम बायोडिग्रेडेबल प्लास्टिक का यूज करिए। ये बायोडिग्रेडेबल का मतलब क्या होता है? बायो मतलब जो कि नेचर से आती हैं, डिग्रेडेबल का मतलब ये होता है कि वो जो बैक्टीरिया के द्वारा डिकम्पोज की जा सकती हैं। ये वो प्लास्टिक होती हैं जो हजारों करोड़ों सालों तक सिस्टम के अंदर नहीं रहती हैं, 2-4 साल में वो अपने आप ही हमारी जो मिट्टी होती है उसका पार्ट बन जाती हैं, because these are decomposed by the bacteria easily. इसे बायोडिग्रेडेबल प्लास्टिक कहते हैं, ठीक है।
बट सवाल यह है कि गवर्नमेंट पॉलिसी इस चीज को प्रमोट नहीं कर रही है। कारण क्या है? हमारा जो बीआईएस है, जो स्टैंडर्ड वगैरह सेट करता है, बीआईएस क्या कहता है? वो ये कहता है कि भैया कोई प्लास्टिक बायोडिग्रेडेबल है, आप उसको कैसे चेक करोगे, हाउ टू चेक दैट। उसके लिए उन्होंने कंडीशन रखी। कंडीशन ये रखी कि अगर कोई प्लास्टिक अगर वो दो साल में 90% अगर डिग्रेड हो जाती है, उसी को हम लोग बायोडिग्रेडेबल का सर्टिफिकेट देंगे, अदरवाइज सर्टिफिकेट नहीं देंगे। दो साल में कम से कम 90% का डिग्रेडेशन होना चाहिए, पहली बात तो ये। अब इससे क्या होगा? इससे तो ये होगा कि जो बायोडिग्रेडेबल प्लास्टिक बनाने वाली कंपनीज हैं उनको दो साल का वेट करना पड़ेगा टेस्टिंग के लिए, है ना। आप प्लास्टिक बनाओगे, उसको टेस्ट करोगे, दो साल तक वेट करोगे, फिर चेक करोगे कि वो 90% हुआ है कि नहीं हुआ है। मतलब पिछले साल बैन हुआ था तो उनको अभी दो साल वेट करना पड़ेगा, अभी इस साल के एंड तक या 2024 तक वेट करना पड़ेगा टेस्ट करने के लिए। तो भैया दो तीन साल आप क्या करोगे, सोचने की बात है। तो इससे प्राइवेट कंपनीज को सर्टिफिकेट नहीं दे रही है सरकार, उनको एज अ बायोडिग्रेडेबल सर्टिफिकेट नहीं दे रही है। देखिए सरकार का कहना है कि अगर मान लो कोई प्रोडक्ट 20-30% अगर देखो यहाँ पे खेल क्या है, वहां पे खेल ये है कि 24 मंथ्स में जो डिग्रेडेशन है वो 90% होनी चाहिए, ठीक है जी। 12 महीने में जो डिग्रेडेशन है वो 45% होनी चाहिए। देखिए सरकार ये नहीं कह रही है, ये मैं लॉजिक लगा रहा हूं अपना खुद का लॉजिक। इसका मतलब ये है कि 6 मंथ में जो डिग्रेडेशन है वो 22.5% होनी चाहिए। अगर कोई प्रोडक्ट, कोई प्लास्टिक अगर 6 महीने में इतना डिग्रेड हो रही है, इसका मतलब वो 24 महीने में 90% डिग्रेड हो सकती है, राइट। तो ये जो प्लास्टिक बनाने वाले कंपनी है वो यही कह रही हैं कि भाई साहब हम आपको 6 महीने का टारगेट दे, मतलब आपको 6 महीने का टेस्ट का रिजल्ट दे रहे हैं, आप उसको 24 मंथ के हिसाब से खुद कैलकुलेट कर लो। हमारा जो सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड है उसने कहा कि नहीं बेटा इतना दिमाग मत लगाओ, अगर कोई प्लास्टिक 6 महीने में अगर 22.5% डिग्रेड हो रही है, इसका मतलब ये नहीं है कि वो 24 महीने में 90% हो जाएगा। आप ज्यादा दिमाग मत लगाओ, ठीक है। हो सकता है आपने उसमें इतने ही ग्रेड का प्लास्टिक मतलब डाला हो और ऑर्गेनिक प्रोडक्ट्स, समझ रहे हो। तो ये सारी साइंटिफिक सी चीजें हैं, तो इसलिए उनको सर्टिफिकेट यहाँ पे नहीं दिया जा रहा है, और जिसकी वजह से इंडिया में बायोप्लास्टिक प्रमोट नहीं हो रही है। तो देखो जो हमारी नॉर्मल प्लास्टिक होते हैं वो बनाई जाती है पेट्रोलियम से, ठीक है। पेट्रोलियम में जो है हम लोग बहुत सारी चीजें बनाते हैं पेट्रोलियम से, डीजल बनाते हैं, पेट्रोल बनाते हैं, वैक्स बनाते हैं, प्लास्टिक बनाते हैं, फार्मास्यूटिकल चीजें, बहुत सारी चीजें बनाते हैं, ठीक है।
उसमें से प्लास्टिक भी एक चीज होती है। बट जो बायोप्लास्टिक होती है ये हम लोग किससे बनाते हैं, प्लांट प्लांट बेस्ड होती हैं, मेज, वीट, शुगर केन, ठीक है, इनसे बनाते हैं और इसलिए बायोडिग्रेडेबल भी होती हैं। तो हम लोग जैसे हमारा जो कोन वगैरह होती है या शुगर केन वगैरह होता है, उससे शुगर को एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं, उस शुगर से को बाद में हम लोग जो है पॉलीलास्टिक एसिड्स में कन्वर्ट करते हैं, ठीक है, पॉलीलैक्टिक एसिड में पीएलए जिसको बोलते हैं उसमें कन्वर्ट करते हैं, तो इससे बनाई जाती है हमारी थैलियां बनाई जाती हैं। दूसरी चीज जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म का यूज करके भी इसको बनाया जा सकता है, ठीक है, उसे हम लोग बोलते हैं पीएचए, पॉलीहाइड्रोक्साइल कनोट्स, ठीक है, पॉलीहाइड्रोक्साइल कनोट्स, ये आपको थोड़ा याद करना है, नाम थोड़ा अजीब सा है, ठीक है, प्रोनाउंसिएशन वगैरह में, बट करना ही पड़ेगा, कुछ करनी कह नहीं सकते। तो पीएचए ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म से बनाई जाती हैं और ये दोनों ही बायोडिग्रेडेबल होती हैं। तो फूड पैकेजिंग वगैरह में इसका यूज किया जाता है, ठीक है। उसके अलावा जो हमारे मेडिकल डिवाइसेस वगैरह होती हैं जो सर्जरी वगैरह में यूज होती हैं, ठीक है, कार्डियोवास्कुलर पैचेस वगैरह में लगाई जाती हैं हमारे दिल में, आ, ये सब हम लोग इसका यूज करते हैं, ठीक है। तो ये कुछ चीज़ें हैं आपको पता होनी चाहिए। क्या क्या चीज़ें बैन की गई थी इंडिया में, उसकी लिस्ट भी मैंने यहाँ पर आपको दिया हुआ है। अराउंड 26 आइटम्स बैन की गई थी सिंगल यूज प्लास्टिक, ठीक है। Bangladesh was the first country in the world जिसने 2002 में प्लास्टिक को बैन किया था, सिंगल यूज को। न्यूजीलैंड ने भी बैन किया था 2019 में, चाइना ने भी बैन किया था 2020 में। इस समय दुनिया की 68 कंट्री ऐसी हैं जहां पे सिंगल प्लास्टिक को बैन कर दिया गया है। ये सेल्फ स्टडी के लिए मैंने आपको यहाँ पे डाला है, इसको भी बच्चा थोड़ा सा पढ़ लेना, ठीक है। प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट रूल क्या क्या है इंडिया में वो सब, और कौन कौन से चैलेंजेस हैं इंडिया में कि हम लोग प्लास्टिक को पूरी तरह से बैन नहीं कर पा रहे हैं अनफॉर्चुनेटली। एक्चुअली ये जो कंटेंट है ना ये किसी editorial का है, आ, कभी किया होगा मैंने, अभी सामने आया मेरे, आ, तो ये थोड़ा सा आप इसको पढ़ लोगे, सजेशंस वगैरह भी दिया हुआ है। एक बहुत अच्छा कंटेंट और टॉपिक है ये सिंगल यूज प्लास्टिक के बारे में, ठीक है। तो ये आपको पूछ सकता है, वो गवर्नमेंट पॉलिसी में भी पूछ सकता है आपसे, और जीएस पेपर 3 में एनवायरनमेंट वाले सेक्शन से भी पूछ सकता है। भैया UPSC कोई ऐसा खास डिस्टिंक्शन नहीं करता है, UPSC का मन करे किसी भी टॉपिक को कहीं से भी पूछ सकता है वो। Supreme Court declines to entertain petitions on the caste census. देखिए आपको पता ही है कि बिहार में कास्ट सेंसस शुरू हो गया है और ये दो फेज में होगा, ठीक है। पहले फेज की शुरुआत जो है वो सेवन्थ ऑफ जनवरी से हो चुकी है, दूसरे फेज की शुरुआत जो है वो uh, भी जल्दी ही शुरू हो जाएगी, ठीक है, अप्रैल से शुरू हो जाएगी। तो बिहार में हुआ है ये। तो बिहार में गवर्नमेंट के इस डिसीजन के अगेंस्ट में सुप्रीम कोर्ट के अंदर किसी ने पीआईएल वगैरह फाइल किया था, सुप्रीम कोर्ट ने उस पीआईएल को एंटरटेन करने से मना कर दिया है। पीआईएल में यह कहा गया था कि माई बाप जो कास्ट जो सर्वे वगैरह होता है वो सेंट्रल लिस्ट के अंदर आता है, तो स्टेट गवर्नमेंट इसको नहीं करवा सकती। सुप्रीम कोर्ट ने कहा भागो यहाँ से, ये फालतू की पीआईएल का टाइम नहीं है मेरे पास, ऑलरेडी मेरे पास बहुत सारे केस हैं, ठीक है, ये गवर्नमेंट का डिसीजन है, गवर्नमेंट उसको लेने दो। तो ये जो कास्ट सेंसस है उसमें हम लोग क्या क्या कैलकुलेट करने वाले हैं, क्या-क्या हम लोग उसमें इंफॉर्मेशन गैदर करने वाले हैं, वो रहेगी हमारी हाउस होल्ड के बारे में, आ, उनकी कास्ट के बारे में, सोशियो इकोनॉमिक कंडीशन के बारे में, ठीक है। ये थोड़ा सा आपको बस पता होना चाहिए। Caste Census बिहार में अभी पहला स्टेट बना है इंडिया में बिहार एक्सक्लूसिवली जहां पे Caste Census किया गया है। तो क्या इससे पहले हमें Caste Census नहीं पता था क्या? क्या इससे पहले हमें अपने देश की कास्ट का नहीं पता था? पता था, लेकिन सिर्फ शेड्यूल्ड कास्ट और शेड्यूल्ड ट्राइब। यहाँ पे सारा मुद्दा ओबीसीज का है। ओबीसीज का हमारे पास प्रॉपर कोई डेटा नहीं है, इंडिया में कितनी ओबीसीज हैं, ठीक है। हर सेंसस में शेड्यूल्ड कास्ट और शेड्यूल्ड ट्राइब को इंक्लूड किया जाता है, ठीक है। Before that every census until 1931 had data on the caste. 1931 का सेंसस लास्ट था जिसमें एक्सक्लूसिवली सारी कास्ट को इंक्लूड किया गया था। 1941 में भी किया गया था लेकिन उस डेटा को पब्लिश नहीं किया गया था। तो हमारे पास जो लास्ट डेटा है कास्ट वाला एक्चुअली वो 1931 का है, ठीक है। ओबीसी का हमारे पास कोई डेटा नहीं है। मंडल कमीशन का ये कहना है कि ओबीसी की पॉपुलेशन इंडिया में 52% है, हालांकि ये थोड़ा ऊपर नीचे हो सकता है, वी नेवर नो, क्योंकि कोई प्रॉपर तो सर्वे नहीं किया गया भाई, है ना। तो बेसिकली ये है कि इंडिया में अराउंड यू नो एटी, 82% पॉपुलेशन जो है इंडिया में, आ, वो ओबीसीज, एससीज और एसटीज हैं, ठीक है। अराउंड 18% इंडिया में जो है वो जनरल कैटेगरी से की पॉपुलेशन है। तो ये कुछ कुछ चीज़ें हैं जो बिहार अभी वहाँ पे कर रहा है। आ, 2011 में इंडिया ने सोशो इकोनॉमिक Caste Census किया था जिसमें कास्ट का डेटा इंक्लूड हुआ था, बट वो सरकार ने रिलीज नहीं किया क्योंकि उसके अंदर बहुत सारी एरर हैं, ठीक है। एरर इन द सेंस कि आप ये समझ लीजिए कि, आ, उसके अंदर ना इतनी कास्ट आ गई, <laughs> मतलब 10,000 से ज़्यादा कास्ट आ गई। आप ये सोचिए कि जैसे अग्रवाल है, ठीक है, A double G A R W A L, Agarwal is a caste है ना, बनिया कास्ट होती है, लेकिन अग्रवाल को ना बहुत बहुत तरह डिफरेंट तरीके से लोग लिखते हैं। कहीं पे लोग सिंगल जी लिखते हैं अग्रवाल, कहीं पे लोग जो है डब्ल्यू की जगह वी लिख देते हैं, है ना, कहीं पे ये स्पेलिंग हो जाती है, डिफरेंट डिफरेंट स्पेलिंग होती है। तो गलती एक्चुअली यही हुई 2011 के सेंसस में, एक कास्ट एक ही होती है लेकिन उनकी स्पेलिंग प्रोनाउंसिएशन वो अलग-अलग हो जाता है और उसकी वजह से ना वो मल्टीपल काउंटिंग हो गया एक एक कास्ट का, और वो समस्या हो गई। तो इसलिए सरकार ने कहा भाई उसके अंदर एरर है तो हम उसको रिलीज नहीं करेंगे। हालांकि इकोनॉमिक स्टेटस रिलीज कर दिया गया था पॉवर्टी वाला, बट, बट कास्ट वाला नहीं किया था। अ, तो ये कुछ कुछ मामला बनता है बिहार में, आप इसको थोड़ा देख भी सकते हो। 2009 में, अ, देखो इस बार भी क्वेश्चन बनता है यहाँ से इंपॉर्टेंट Caste Census से या नॉर्मल सेंसस से। एक तो क-, सेंसस वैसे भी सरकार ने डिले कर दिया है तो ऑलरेडी काफी कंट्रोवर्शियल मुद्दा हो गया है, ऊपर से बिहार में Caste Census शुरू हो गया है तो इसलिए भी इंपॉर्टेंट हो गया है। तो Prelims और Mains दोनों में यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है। 2009 में भी जो है वो क्वेश्चन पूछा गया था सेंसस से, तो UPSC ने पूछा है तो मैंने भी इंक्लूड कर दिया भाई, ठीक है। तो इसको पढ़िए आराम से, कमेंट सेक्शन में इसका आंसर मुझे चाहिए, ठीक है। चलो बच्चों आगे बढ़ते हैं।
Wayanad becomes country's first district to provide basic documents to all. देखिए वैसे तो ये रीजनल न्यूज है लेकिन कंट्री में फर्स्ट है तो पूछा जा सकता है एग्जाम में, ठीक है। देखिए वहां पे एक ना प्रोग्राम चलाया गया था, प्रोग्राम का नाम है ABCD campaign. देखो आप एग्जाम में सिंपल भी पूछ सकता है कि ABCD campaign was recently in news, it is related, it is related to which of the following. इस तरह का सवाल आपसे पूछ सकता है एग्जाम में, सिंपल सवाल पूछता है, ठीक है, बहुत डिटेल में जाने की जरूरत नहीं होती है, बट ये पता होना चाहिए क्या चल रहा है। ABCD की फुल फॉर्म होती है Akshay big campaign for document digitisation, ABCD। इसमें क्या होता है, कैंपेन लगाए जाते हैं, टेंट लगाए जाते हैं जिसके अंदर ये गवर्नमेंट ऑफिशियल्स बैठते हैं और एक ही जगह पे, एक ही जगह पे आपका आधार कार्ड भी बना दिया जाता है, आपका राशन कार्ड भी बना दिया जाता है, आपको बर्थ डेथ सर्टिफिकेट भी दे दिया जाता है, आपकी वोटर आईडी भी बना दी जाती है, आपका बैंक अकाउंट भी ओपन करवा दिया जाता है, आपको हेल्थ इंश्योरेंस की फैसिलिटी भी दे दी जाती है। एक ही जगह पे। आपको बार-बार अलग-अलग डिपार्टमेंट में भटकने की रिक्वायरमेंट नहीं है भाई, ठीक है। आप वहां पे जाइए, वो जो ऑफिसर्स हैं आपका सब काम कर देंगे, सिंगल विंडो क्लियरेंस, एक दो चार दिन में आपका काम हो जाता है, ठीक है। इसमें आपका समय बचता है। तो वेनाड जो है पहली ऐसी डिस्ट्रिक्ट बन चुकी है जहां पे अंडर ABCD campaign ये सारे के सारे डॉक्यूमेंट हर ट्राइबल पर्सन को दिए जा चुके हैं। कुछ दिए जा रहे हैं, कुछ अभी दे दिए जाएंगे फ्यूचर में, ठीक है। But Wayanad is the first district, ये थोड़ा आपको पता होना चाहिए। चलिए, new guidelines to regulate promotions on the social media. देखिए सभी सोशल मीडिया का यूज करते हैं हम लोग, फेसबुक का यूज करते हैं, इंस्टाग्राम का यूज करते हैं। तो, तो हमारे जैसे बॉलीवुड की सेलिब्रिटीज होती हैं या दूसरी सेलिब्रिटीज होती हैं या फिर सोशल मीडिया जो इन्फ्लुएंसर्स होते हैं, है ना, आजकल तो इन्फ्लुएंसर्स बोलते हैं उनको, इन्फ्लुएंसर्स बोलते हैं। मान लो कोई रील पे कोई बहुत बड़ी सेलिब्रिटी बन गए, उसके मिलियंस ऑफ फॉलोअर्स होते हैं, तो ये लोग क्या करते हैं, ये ना प्रोडक्ट्स के लिए प्रमोशन करते हैं, है ना। अब मान लो मैं बहुत बड़ा स्टार बन गया, मान लो, ठीक है, मैं रील बनाता हूँ, मैं बहुत बड़ा स्टार बन गया, तो कंपनी वाले मेरे से कांटेक्ट करेंगे और वो बोलेंगे कि भाई साहब ऐसा करिए, हमारे प्रोडक्ट को आप अपने आ, उसमें चैनल पे दिखा दीजिए, हम आपको ना एक करोड़ रुपया देंगे। अब मेरा क्या जा रहा है, मान लो एडिडास ने मेरे से कांटेक्ट किया, ठीक है, मान लो, मान लो ये हो सकता है ये, ठीक है, तो मान लो एडिडास ने मेरे से कांटेक्ट किया, तो मैंने क्या किया, जब भी मैं मीडिया पे आऊंगा सामने कोई रील बनाऊंगा तो मैं एडिडास की कैप पहनूंगा, कैप, ठीक है। अब मैं एक्सक्लूसिवली नहीं बोल रहा हूं अपने फॉलोअर्स को कि एडिडास खरीदो, लेकिन मैंने कैप पहन रखी है एडिडास की या मैंने जैकेट पहन रखी है एडिडास की, तो ये अगर मुझे पे कर रहे हैं, देखिए जरूरी नहीं है कि वो मुझे पे करें, मैं अपने आप से भी पहन सकता हूं, लेकिन इन केस अगर वो मुझे पे कर रहे हैं और अगर मैं अपने फॉलोअर्स को नहीं बता रहा हूं कि इस कैप पहनने के लिए मुझे पैसा मिला है, तो ये कंज्यूमर का जो इंटरेस्ट है, उनका जो वेलफेयर है, उसके अगेंस्ट में जाता है। अगर कोई कंपनी आपको पैसा दे रही है प्रमोट करने के लिए किसी प्रोडक्ट को, तो आपको मैंडेटरी कर दिया गया है कि उस इंफॉर्मेशन को डिस्क्लोज करना पड़ेगा। स्क्रीन के सामने आना चाहिए कि भाई वो स्पॉन्सर्ड है, ये एक एडवर्टीजमेंट है, ये पेड प्रमोशन है। आप जनता को बेवकूफ नहीं बना सकते, क्योंकि आपके फॉलोअर्स तो यार आपको फॉलो करेंगे ना यार, वो जो आप पहन रहे हो वही पहनेंगे, जो आप खा रहे हो वही खाने की कोशिश करेंगे, समझ रहे हो ना। तो इसलिए उनको बताना पड़ेगा कि भाई ये जो मैं पहन रहा हूँ वो उसके लिए मेरे को पैसा मिला है। और ऐसा नहीं है कि अपने डिस्क्रिप्शन में कहीं आप नीचे कोने में जाके लिख दो कि ये तो पेड प्रमोशन था, नहीं, वो विजिबल होना चाहिए, है ना, दिखना चाहिए दर्शकों को सामने। तो individuals do not mislead their audience when endorsing products. अगर आप मिसलीड करते हो तो हमारा जो कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट है उसके तहत आपके ऊपर भैया फाइन लगाया जा सकता है। कितना फाइन लगाया जा सकता है? 50 लाख रुपए तक का भी फाइन लगाया जा सकता है। आपको एक साल के लिए बैन कर दिया जा सकता है, और अगर एक साल के बाद भी आप नहीं सुधरे, आपने फिर से ऐसा गलती किया, तो आपको फिर 3 साल के लिए भी बैन किया जा सकता है। ठीक है, तो थोड़ा सा हम लोग जब सोशल मीडिया का यूज करते हैं, इन्फ्लुएंस होते हैं, तो थोड़ा सोच समझ के करना चाहिए कि यार इनको तो इस चीज के लिए पैसे मिल रहे हैं, हम काहे बेवकूफ बन रहे हैं, है ना। तो थोड़ा सा खुद का दिमाग भी लगाना जरूरी होता है। चलिए बच्चों, there is hardly any autonomy at the panchayat level. Autonomy का मतलब होता है जहां पे आप अपना डिसीजन खुद ले सकते हो, आपको कोई और इन्फ्लुएंस नहीं कर रहा है। इसका मतलब होता है ऑटोनॉमी। ऑटोनॉमस बॉडीज होती हैं। न्यूज में क्यों है? देखिए कोई भी आर्टिकल ऐसे फालतू में नहीं आता है, ठीक है, वो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ हो रहा होता है। यहाँ पे क्या हुआ, तेलंगाना का केस है, वहां पे एक सरपंच ने सुसाइड कर लिया और कुछ सरपंच ने वहां पे रिजाइन भी कर दिया। क्यों कर दिया? क्योंकि देखिए अब गांव में तो यार आपको डेवलपमेंट एक्टिविटी तो करनी पड़ेगी, कुछ ना कुछ प्रोजेक्ट बनाना पड़ेगा। ये सरपंच क्या कर रहे थे, वो जो डेवलपमेंट हो रही थी अपने पर्सनल पैसे से कर रहे थे। बैंक से उन्होंने लोन लिया, लोन लेने के बाद वो गांव में वो सब कर रहे थे, क्योंकि उनको उम्मीद थी कि स्टेट गवर्नमेंट जल्दी ही उनकी पेमेंट को रिलीज कर देगी, बट सरकार ने पेमेंट रिलीज नहीं किया, डिले कर दिया। अनफॉर्चुनेटली उनको सुसाइड करना पड़ा या रिजाइन करना पड़ा, ठीक है, क्योंकि लोकल जो ब्यूरोक्रेट्स होते हैं, ठीक है, वो अननेसेसरीली पंचायत को इन्फ्लुएंस करते हैं। तो यही हम लोग यहाँ पे पढ़ने वाले हैं कि क्या दिक्कत है पंचायत में। सबसे बड़ी दिक्कत फंडिंग की है। देखिए यार, मतलब ऐसा लोग बोलते हैं कि पैसा हर चीज का सॉल्यूशन नहीं है, लेकिन पैसा 90% से ज्यादा चीजों का सॉल्यूशन तो है, कम से कम 10% का नहीं है। अगर मतलब ठीक है आप परसेंटेज ऊपर नीचे कर सकते हो, लेकिन फिर भी पैसा बहुत सारी चीजों का सॉल्यूशन है, इसमें कोई डाउट नहीं। तो पैसा नहीं होगा तो दिक्कत तो होगी ही। तो ग्राम पंचायत में भी ऐसा होता है। देखिए ग्राम पंचायत रिमेन फिस्कली, फिस्कली मतलब पैसा wise, dependent on the grants, grant के ऊपर डिपेंड करती है। देखिए तीन तरीके होते हैं पंचायत के, मतलब पंचायत के पास पैसे का जुगाड़ करने के। पहला तो वो खुद के रिसोर्स होते हैं उनके पास, जिसमें वो लोकल टैक्स लगा सकते हैं वगैरह वगैरह, ठीक है। लेकिन ये परसेंटेज बहुत ही कम होता है, it is around 20% of the panchayat. तो 80% का पैसा कहां से आता है? या तो वो ग्रांट से आता है, सेंटर से आता है, या स्टेट गवर्नमेंट से आता है। पंचायत को ग्रांट दिया जाता है हर साल, या फिर कुछ स्कीम बेस्ड फंडिंग होती है, ठीक है, जैसे डिस्क्रिशनरी ग्रांट होता है, मतलब आप जैसे हमारे स्वच्छ भारत मान के चलिए, ठीक है, स्वच्छ भारत एक स्कीम है और इसके लिए पैसा मिलता है हर गांव को, लेकिन ये हर गांव को इक्वल नहीं मिलता है, ये डिस्क्रिशनरी होती है। डिस्क्रिशनरी मतलब जो ब्यूरोक्रेट्स होते हैं या जो बीडीओ होते हैं, वो अपनी मर्जी से पैसा देते हैं गांव को, ठीक है। यहां पे सबसे बड़ी दिक्कत आती है। अब ये तो आपको पता चल गया कैसे फंडिंग होती है। अब आती है सारी समस्याएं खड़ी होती हैं। देखिए, access to discretionary grants for the panchayat remain contingent to the political and the bureaucratic connection. अगर किसी सरपंच के पॉलिटिकल कनेक्शन अच्छे हैं और भैया अगर वो ऑफिसर्स वगैरह से बना के रखता है बढ़िया, तभी तो ये ग्रांट रिलीज हो जाते हैं। लेकिन अगर आपने उनसे पंगा लिया तो समझो काम खत्म हो गया। अब मान लो, लो इलेक्शन चल रहे हैं, ठीक है, अब मान लो जो है स्टेट गवर्नमेंट के अंदर जो है एक X Y Z power, political party power में है, लेकिन जब इलेक्शन हुए थे तो आपने इस पार्टी के अगेंस्ट में कैंपेन किया था, इस पार्टी के अगेंस्ट में वोट किया था, तो जो लोकल एमएलए होगा ना उस पार्टी से, भाई आपके गांव को फंडिंग नहीं करने देगा वो, सीधी सी बात है, क्योंकि आप उसके अगेंस्ट में कर रहे थे कैंपेनिंग, है ना। ये सब यहाँ पे होता है। <laughs> उसके अलावा क्या कर रहा है, even when the higher level of the government allocate funds, मान लो स्टेट गवर्नमेंट से या सेंट्रल गवर्नमेंट से फंडिंग आ भी जाती है, उसके बावजूद भी सरपंच लोगों को बहुत मेहनत करनी पड़ती है उस पैसे को एक्सेस करने के लिए। बहुत डिले होता है भाई, बहुत चक्कर काटने पड़ते हैं ऑफिस को, है ना, रोज रोज जो है सरकारी बाबू के वहां पे हाजिरी लगा के जानी पड़ती है, तब कहीं जाके आपको पैसा मिलता है। तब तक तो आपका जो पूरा डेवलपमेंट होता है पूरा डिले हो चुका होता है। ऊपर से लोग आपके ऊपर प्रेशर दे रहे होते हैं। आपको पता ही है कि गांव में क्या होता है, जब सरपंच के इलेक्शन होते हैं तो कितने बड़े-बड़े प्रोमिस कर दिए जाते हैं, मैं ये करूंगा, वो करूंगा, ये करूंगा, है ना, ऐसा होता है ना। तो लोग तो प्रेशर करेंगे आपको कि सर गांव की गलियां नहीं बनी हैं, गांव में हैंडपंप नहीं लगा है, स्ट्रीट लाइट नहीं लगी है, तो अननेसेसरी प्रेशर होता है और उधर से डिले होता है, ठीक है, ये बड़ी बात है। कई बार स्टेट गवर्नमेंट जो है आपके पैसे के ऊपर लिमिट भी लगा देती है कि कितना पैसा खर्च करना है प्रॉपर चीज के लिए। आपको पूरी लिस्ट आती है कई बार तो कि इस चीज पे इससे ज्यादा खर्च नहीं होगा, इससे ज्यादा खर्च नहीं होगा, इससे ज्यादा खर्च नहीं होगा। जैसे इंडिपेंडेंस डे होता है तो स्कूल में बच्चों को बुलाया जाता है, अब बच्चों को मिठाइयां दी जाती हैं, ये भी जो है ऊपर से लिमिट आती है कि एक ब-, के उस दिन मिठाई बांटने में कितना पैसा खर्चा होगा। अगर कोई ऊपर से कोई ऑफिसर अगर किसी गांव में विजिट कर रहे हैं तो उस ऑफिसर के चाय पानी में कितना खर्चा होगा, वो सब जो है डिसाइड किया जाता है बाय स्टेट गवर्नमेंट। कई ऐसे केस भी देखने को मिले हैं।
Sarpanch and the panchayat secretary who report to the block development officer. ये आपने पंचायत अगर एपिसोड देखा है तो, नहीं देखा तो जरूर देखें, लेकिन समय है तब देखें। तो पंचायत सेक्रेटरी वो ब्लॉक जो बीडीओ होता है, ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर, उसको रिपोर्ट करता है, ठीक है। अब क्या होता है, देखिए जैसे गांव में चेक आता है, मान लो गांव में जो है 1 करोड़ रुपए का चेक आया डेवलपमेंटल एक्टिविटी के लिए, अब आ गया, लेकिन आप उसको कैश नहीं करवा सकते सरपंच साहब, क्योंकि सरपंच साहब को उसके ऊपर बीडीओ के भी सिग्नेचर चाहिए, उसके ऊपर पंचायत सेक्रेटरी के भी सिग्नेचर चाहिए, तब कहीं जाके आप उसको पेमेंट करवा सकते हो। तो बड़ा कॉम्प्लिकेटेड सा प्रोसेस है, इतना आसान नहीं है। तो कौन-कौन सी और भी प्रॉब्लम है जो सरपंच, सरपंच को फेस करता है? देखिए गांव में कोई भी अगर आपको डेवलपमेंट प्रोजेक्ट लगाना है तो पहले तो आपको टेक्निकल अप्रूवल लेना पड़ेगा लोकल इंजीनियर से, फिर आपको एडमिनिस्ट्रेटिव अप्रूवल लेना पड़ेगा भाई आपके, अ, जो, अ, लोकल ऑफिशियल्स होते हैं, बीडीओ हो गया या उससे ऊपर कोई हो गए, जिसकी वजह से कई बार ऑफिस के आपको चक्कर काटने पड़ते हैं। तो बेचारा सरपंच वगैरह की ना पर्सनल जिंदगी बर्बाद हो जाती है कई बार। और जो पॉलिटिशियंस होते हैं ना वो खाम खा वहां पे इंटरवीन करते हैं, है ना, काम को रोकते रहते हैं। तो you need to be ना गुड बुक्स, मतलब आपको बूट लिकिंग करनी पड़ती है पॉलिटिशियंस की, है ना, उनके बेचारों के हाथ जोड़ना पड़ता है, रिक्वेस्ट करनी पड़ती है, कई बार बहुत काफी काफी खराब हो जाती है सिचुएशन, तब कहीं जाके आपको पैसा मिलता है। तो आसान नहीं है एक सरपंच की जिंदगी, ठीक है, अकॉर्डिंग टू दिस आर्टिकल। उसके अलावा गांव में कई बार स्वीपर्स या वॉचमैन, इनको भी रिक्रूट किया जाता है, इनको और ये जो रिक्रूटर होते हैं वो भी गांव से ही होते हैं। कई सारे स्टेट में ये रिक्रूटमेंट भी हायर लेवल से होती है, सरपंच इनको रिक्रूट भी नहीं कर सकते, और अगर ये काम नहीं करते हैं तो सरपंच इनको डिसमिस भी नहीं कर सकते हैं। ये सिर्फ हायर ऑफिशियल से होता है, ठीक है। तो भाई सरपंच को इतना पावर तो दो कम से कम यार, गांव में कौन सफाई करेगा, कैसी करेगा, कब करेगा, ये तो उसको अधिकार दो, पर उसको ये भी नहीं मिलता है, ठीक है। और इससे ऊपर सरपंच को कभी भी डिसमिस किया जा सकता है उसके मिसबिहेवियर के लिए, मिसकंडक्ट के लिए। अब ये मिसबिहेवियर मिसकंडक्ट क्या है तो ये कहीं डिफाइन नहीं किया गया है। तो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर जो होते हैं, डीसी साहब, जब मर्जी चाहे सरपंच को डिसमिस कर सकते हैं, जाओ टाटा बाय बाय। ऐसा तेलंगाना में हो चुका है। लास्ट ईयर ही तेलंगाना में 100 से ज्यादा सरपंच को डिसमिस किया जा चुका है डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर के द्वारा। एक बार तो ऐसा हुआ कि कोई गवर्नमेंट कोई स्कीम लेके आ रही थी किसी गांव में, और उस गांव के लोग जो है अपने अधिकारों के लिए प्रोटेस्ट करने लगे, और उसमें सरपंच साहब ने जो है पार्टिसिपेट कर लिया, और सरपंच ने पार्टिसिपेट किया, उसको जो है शाम तक नोट, नोटिस आ गया कि यू आर डिसमिस्ड, क्योंकि आपने गवर्नमेंट के अगेंस्ट में प्रोटेस्ट किया है। अब ऐसी भी हालत होती है कई बार, ठीक है। तो ये सारी की सारी चीजें हैं जिसकी वजह से प्रॉब्लम होती हैं। तो पॉलिटिशियंस और जो ऑफिशियल्स हैं वो ये डरते हैं अगर सरपंच को एक्सेस पावर दे दिया गया तो वो उस, उसका जो है फंड का मिसयूज कर सकता है अपने पर्सनल यूज के लिए। भाई अगर आप उससे डर रहे हो तो क्या आप सही काम कर रहे हो?
चलो ठीक है, आपने ये सोच लिया कि सरपंच ऐसा कर सकता है, लेकिन आप भी तो कुछ नहीं कर रहे हो ना, कम से कम आप ही कर लो ना, तो खुद कर रहे हो ना उसको करने दे रहे हो, समस्या दोनों तरफ से है, ठीक है। आ, तो ये जो डी लिमिटेड डिसेंट्रलाइजेशन हुआ है इंडिया में सेवेंटी थर्ड सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट के बाद, ये प्रॉपर तरीके से नहीं हुआ है। जो लोकल एम एल एज हैं और जो लोकल गवर्नमेंट ऑफिसर्स हैं, ब्यूरोक्रेट्स हैं, भैया वो अपनी पावर को नहीं छोड़ना चाहते हैं, बेचारा बीच में सरपंच पिसते पिसता रहता है। तो ये कुछ कुछ आर्टिकल जो मैंने यहाँ पे बताया था। एक मेंस के लिए क्वेश्चन हम लोग डेफिनेटली यहाँ से लिख सकते हैं। The Panchayat Raj institution is simultaneously a notable success and failure, मतलब सक्सेस भी है और फेलियर भी है। At present many challenges have hampered it. Today it is necessary to adopt such measures which can be helpful in fulfilling the objective of the Panchayati Raj. Make a comment. आपने इसमें कुछ नहीं करना है, पंचायती राज इंस्टीट्यूशन के बारे में थोड़ा सा बताना है, आ, उसकी सक्सेस के बारे में कुछ पॉइंट लिखने हैं, उसके फेलियर के बारे में कुछ लिखना है, और बाद में जाके आपने जो है कुछ सजेशंस वहां पे दे देने हैं कि कैसे इसको इंप्रूव किया जा सकता है। दैट्स इट। अब तीन हमारे पास यहाँ पे एमसीक्यूज हैं Prelims के लिए, ठीक है। आ, ये आप आराम से पढ़िए, स्क्रीनशॉट इसका लीजिए, कमेंट सेक्शन में मुझे इसका आंसर चाहिए, ठीक है जी। चलो बच्चों आज के लिए इतना ही। एक दो एडिशनल आर्टिकल भी है, मन करे तो इसको पढ़ सकते हो। आ, ये वाला जो है ना, political support key to make platform pay news publishers, ये मुझे लगता है कि अगले हफ्ते टैक्स सेक्शन के अंदर आ जाएगा, ठीक है। तो इसको हम लोग वहां से एक्सप्लेन कर सकते हैं, तो थोड़ा सा पेशेंट अभी रखते हैं हम लोग, पेशेंस थोड़ा सा। आ, ये वाला आप थोड़ा पढ़ सकते हो, ये भी पढ़ सकते हो अगर आपका मन है। जी ट्वेंटी, वैसे हम लोग जी ट्वेंटी के बारे में बहुत बात कर चुके हैं, तो स्किप भी करो तो चलेगा, कोई ऐसी बात नहीं है, ठीक है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही था। Thank you very much, all the best, जय हिंद।